नमस्कार दोस्तों, welcome to the channel Banking Bandhu. लेकर आ गए हैं आपके लिए state bank of india के rate of interest, latest rate of interest October 2021 में जितने भी लोन प्रोडक्ट्स हैं state bank of india के, उन पर क्या Rate of Interest चल रहा है। आपको पता होगा कि state bank of india ने अपना फेस्टिवल ऑफर निकाला हुआ है, जिसमें Rate of Interest उन्होंने काफी कम कर दी है, प्रोसेसिंग चार्जेस वेव्ड कर दिए हैं। इस वीडियो में सारे ऑफर डिस्कस करेंगे, सारे Rate of Interest डिस्कस करेंगे। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम काफी मेहनत करके आपके लिए ये डेटा कलेक्ट करके लाते हैं, जिससे आपको आसानी हो। चैनल को सब्सक्राइब करने से आपको ये वीडियोस हैंडी मिलेंगी और काफी अच्छी वीडियोस हैं दोस्तों, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों कुछ ध्यान देने वाली बातें ये हैं कि October में काफी सारे कंसेशंस बैंक ऑफर कर रहा है। जैसे कि आप ये देखिए, home loan, vehicle loan, loan against property, इन सब पे जो प्रोसेसिंग चार्जेस होते हैं, बैंक जब भी कोई लोन करता है प्रोसेसिंग चार्ज जरूर लेता है, लेकिन इस समय पे state bank of india ने वेव किया हुआ है, आपसे कोई भी प्रोसेसिंग फीस नहीं ली जाएगी, डॉक्यूमेंटेशन फीस नहीं ली जाएगी। और जो फेस्टिवल ऑफर है वो तो लाइव है ही state bank of india का। दोस्तों ये देखिए, car loan जो है Rate of Interest 7.25%, 7.25 बहुत ही कम Rate of Interest है car loan के लिए, जीरो प्रोसेसिंग फीस है। फोर क्लोजर चार्जेस, यानी अगर आप टाइम से पहले बंद करना चाहते हैं, फोर क्लोजर नहीं है, कम से कम एक साल आपको चलाना है, उसके बाद अगर आप बंद करते हैं तो आपसे कोई भी पेनल्टी नहीं ली जाएगी। प्री पेमेंट चार्जेस जीरो है, 90% तक बैंक आपको फाइनेंस कर देगा। On road funding up to 90%, यानी जो ऑन रोड प्राइस है गाड़ी का उसका 90% बैंक आपको फाइनेंस कर देगा, 10% आपको अपने पास से लगाना होगा। डिटेल्ड इंफॉर्मेशन, car loan की डिटेल्ड वीडियो अलग से चैनल पर बनी हुई है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दिया गया है कि कैसे आप पा सकते हैं आसानी से car loan state bank of india से। दोस्तों state bank of india आपको यूज्ड car loan भी देता है। यूज्ड car loan यानी सेकेंड हैंड car loan. तो अगर सेकेंड हैंड car loan लेना है आप विजिट कर सकते हैं ब्रांच, वॉक इन और योनो के थ्रू। अलग अलग Rate of Interest रहेंगे। Rate of Interest इस पर भी काफी कम हो गए हैं, इसकी भी अलग से वीडियो बनी हुई है चैनल पर।
दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट जानकारी आपको ये देंगे कि जो बैंक होते हैं वो अपना रेट ऑफ इंटरेस्ट कैसे डिसाइड करते हैं। तो बैंकों का एक बेंचमार्क रेट होता है। बेंचमार्क रेट यानी उस रेट से नीचे वो नहीं देंगे। स्टेट बैंक का वो बेंचमार्क रेट है, उसे हम ईबीआर कहते हैं, यानी एक्सटर्नल बेंचमार्क रेट, जो कि 6.65% है। यानी state bank of India आपको कोई भी अगर लोन देगी तो 6.65% से कम पे नहीं देगी, इसके ऊपर ही देगी लेकिन इसके कम नहीं दे सकती है। कुछ इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स देख लेते हैं state bank of India के, जो आपको कहीं से नहीं पता चल सकते। State Bank of India bridge loan, ये ब्रिज लोन का क्या मतलब है दोस्तों? ये ब्रिज लोन जो है ये वो एक या दो साल के लिए मिलता है। ये ऐसे लोगों के लिए जिनको पुराना घर बेचकर नया घर खरीदना है, यानी जो नए घर के पैसे हैं वो पुराना घर बेच के आएंगे। कभी-कभी ऐसा होता है कि आपकी जो पुरानी प्रॉपर्टी है वो टाइम से बिक नहीं पा रही है, आप जल्दीबाजी नहीं करना चाहते उसको बेचने में, आप क्या कर सकते हैं, आप ब्रिज लोन ले सकते हैं state bank of India से। ब्रिज लोन अगर आप एक साल से एक साल के लिए लेते हैं तो साढ़े नौ परसेंट और दो साल के लिए लेते हैं तो साढ़े दस परसेंट। जब आपका आराम से पुराना घर बिक जाए आप इस लोन को चुका सकते हैं। फिर है State Bank of India EMD loan, यानी earnest money deposit. Earnest money deposit दोस्तों उस तरह की स्कीम होती है जिसमें आपको पहले पैसा लगाना पड़ता है, उसके बाद डिपेंड करता है कि आपका जो स्कीम है उसमें नाम आया है या नहीं आया। आया तो ठीक, अदरवाइज आपका पैसा आपको वापस हो जाता है। 10.45%। फिर है reverse mortgage loan. Reverse mortgage loan जो है वो सजेस्टेड होता है सीनियर सिटीजन या पेंशनर्स के लिए जिनकी कोई रेगुलर सोर्स ऑफ इनकम अब नहीं है। अगर उनकी रेगुलर सोर्स ऑफ इनकम नहीं है लेकिन उनके पास खुद की कोई प्रॉपर्टी है, उस प्रॉपर्टी को बैंक के पास मॉर्गेज कर सकते हैं और उसके against regular source of income bank को, सॉरी कस्टमर को मिलती रहेगी। 8.05% पे तब जब वो state bank of India के पेंशनर है, और अदरवाइज बाकी लोगों के लिए 9.05% पे मिलेगा। State Bank of India home loan, दोस्तों Home Loan के लिए आप योनो पे भी अप्लाई कर सकते हैं। हमने अभी रिसेंटली वीडियो बनाई है कि Home Loan के लिए आप ऑनलाइन योनो के थ्रू कैसे अप्लाई कर सकते हैं। 6.70% से स्टार्टिंग है Home Loan की। 6.7% कैसे मिल सकता है जानेंगे। महिलाओं के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट 0.05% और ज्यादा कम होता है। ये जो 0.05% है, वैसे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो 6.8 है। अब ये 6.7 कैसे बन जाता है दोस्तों? पहला, अगर आप महिलाएं तो 0.05% कम हो जाएगा। दूसरा, आप योनो के थ्रू अप्लाई करेंगे तब 0.05% कम हो जाएगा, यानी टोटल में 0.10% आपका कम हो जाएगा, जिसका मतलब है 6.7% से स्टार्टिंग रहती है अगर आप महिला हैं, योनो के थ्रू अप्लाई कर रहे हैं।
ये Rate Of Interest देख लेते हैं। अगर आपको 30 लाख तक का लोन लेना है, लोन ब्रैकेट जो है 30 लाख तक की है, तो अभी जो Rate Of Interest चल रहा है उसमें कोई चेंजेस नहीं है, यानी सेम Rate Of Interest चल रहा है। अगर 30 लाख से ऊपर है, आपका सिबिल जो है 700 से 750 है तो 6.9% और 751 से 800 के बीच है तो 6.8% Rate Of Interest आपको मिल जाएगा। Home Loan का प्रोसेस, प्रोसेस से यहां मतलब है दोस्तों लोन से लेके रजिस्ट्री, मतलब बीच के जो भी स्टेप्स हैं कि कौन सा कागज कैसे जमा करना है, क्या उसमें फॉर्मेलिटीज आपको करनी है, इस पे अलग से वीडियो बनी हुई है State Bank of India Home Loan Process, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दिया गया है। ऐसी Home Loan अपडेटेड वीडियो है Home Loan की कि कैसे स्टेट बैंक में आपको Home Loan मिलेगा 6.7% पे, इसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको दे दिया गया है। दोस्तों state bank of India ही एकमात्र ऐसा बैंक है जो आपको प्लॉट खरीदने के लिए लोन देता है। घर की बात नहीं की जा रही है यहाँ पे, सिर्फ प्लॉट की बात की जा रही है। 15 करोड़ तक का प्लॉट आपको स्टेट बैंक दे सकता है, फाइनेंस कर सकता है। इसकी भी अलग से वीडियो है, State Bank of India realty home loan कहा जाता है इसे, अलग से वीडियो है, आप पूरी वीडियो देख सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दिया गया है। Top up Home Loan, दोस्तों top up Home Loan scheme जो है वो जो एग्जिस्टिंग Home Loan बोरोवर्स हैं उनके लिए ही होती है। Home Loan अगर जिसका चल रहा है state bank of India में और उसको किसी और पर्पस के लिए पैसों की जरूरत है, जैसे घर में कोई मेडिकल इमरजेंसी है, पढ़ाई लिखाई है, किसी की शादी है, अगर आपको पैसा चाहिए तो आप top up Home Loan ले सकते हैं। इस पर भी Rate Of Interest काफी कम हो गए हैं। Top up loan की अलग से वीडियो है, चैनल पे कवर्ड है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दिया गया है top up Home Loan के बारे में। फिर बात करते हैं State Bank of India personal loan. Personal loan की जो शुरुआत है वो 9.6% से है state bank of India में। State bank of India का सस्ता है personal loan, काफी टाइप का आपको मिलता है, PAPL, एक्सप्रेस क्रेडिट, काफी वेरिएंट्स हैं personal loan के। प्री अप्रूव्ड personal loan, जैसे कि आपको हमने बताया PAPL, ये जो है चुनिंदा कस्टमर्स को ही मिलता है। आप अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी कैसे चेक करेंगे कि आप प्री अप्रूव्ड लोन के लिए एलिजिबल हैं या नहीं, उसकी भी अलग से वीडियो है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दिया गया है उस वीडियो का कि कैसे आप बिना डॉक्यूमेंट्स के, यानी, यानी आपको ना आईटीआर अपना जमा करना है, ना सैलरी स्लिप जमा करनी है, सिर्फ ऑनलाइन जाके आप अप्लाई करेंगे और पैसा आपके खाते में आ जाएगा। इसे हम कहते हैं प्री अप्रूव्ड personal loan, पहले से अप्रूव्ड होता है ये।
9.85% से शुरुआत होगी। दोस्तों, इसकी भी अलग से वीडियो है, डॉक, बिना डॉक्यूमेंट्स वाला personal loan PAPL, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। फिर है loan against property. Loan against property जो है, नाम से ही आपको समझ में आ रहा है कि अगर आपके पास खुद की कोई भी प्रॉपर्टी है, आप बैंक के पास उसे गिरवी रख सकते हैं, बैंक उसके अगेंस्ट आपको लोन दे देगा। जो Rate of Interest है वो डिपेंड करता है कि प्रॉपर्टी किस तरह की है, सेल्फ ऑक्यूपाइड है, रेंटेड प्रॉपर्टी है, कमर्शियल प्रॉपर्टी है, रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है, आप सैलरीड हैं, बिजनेसमैन हैं, इन सब चीजों पे Rate of Interest डिपेंड करता है। फिर है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना सरकारी स्कीम है जिसके तहत आपको अपना नया बिजनेस शुरू करने के लिए लोन मिलता है, या फिर अगर ऑनगोइंग बिजनेस है तो उसकी एक्टिविटीज को आगे बढ़ाने के लिए आपको लोन दिया जाता है। 6.7% से इसकी स्टार्टिंग होती है। तीन तरह का होता है ये, शिशु, तरुण और किशोर। जो शिशु लोन है वो पचास हजार तक होता है, जो तरुण है वो पचास हजार से पांच लाख, और किशोर जो है वो पांच लाख से दस लाख होता है आपका। फिर है, अ, state bank of India EDFS यानी इलेक्ट्रॉनिक डीलर फाइनेंसिंग स्कीम। अगर आपके पास किसी की डीलरशिप है, डीलरशिप जैसे आपके पास बीपीसीएल, इंडियन ऑयल, एचपीसीएल और भी बहुत तरह की, अ, वो होते हैं, डीलरशिप होती हैं जो आपके पास है, उस डीलरशिप के बेसिस पे बैंक आपको EDFS देगा। 8% के Rate of Interest पे आपको EDFS ऑफर करता है bank. State bank of India gold loan. Gold loan दोस्तों सबसे आसान तरीके का लोन है जो सबसे जल्दी आपको पैसा दिलाता है। आपको बस अपना सोना लेके बैंक के पास जाना है, बैंक उसका वैल्यूएशन कराएगा और आपको तुरंत पैसा दे देगा 7.5% पे। गोल्ड लोन कैसे मिलेगा, क्या आपको जमा करना रहता है, सारी डिटेल्स अलग से एक वीडियो में कवर्ड है। गोल्ड लोन एफएक्यूज नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक आपको दे दिया गया है। फिर है state bank of India education loan. Education loan काफी तरह के होते हैं, डिपेंड करता है कि आप कहाँ रह के पढ़ाई करना चाहते हैं, इंडिया में या बाहर जाके पढ़ाई करना चाहते हैं, कौन से इंस्टीट्यूट में आपका एडमिशन हुआ है, कोई प्रीमियर इंस्टीट्यूट है जैसे आई आई टीज, आई आई एम्स, एम्स, ऐसा कोई इंस्टीट्यूट है, डिस्टेंस लर्निंग कोर्स है, इन सब चीजों पे Rate of Interest आपका डिपेंड करेगा। 6.85% से education loan की स्टार्टिंग होती है state bank of india में। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, काम की लगी होगी। अपने बाकी दोस्तों के साथ इसे जरूर शेयर कीजिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर कीजिएगा। आपका कोई भी डाउट होता है आप हमसे पूछ सकते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।